नमस्कार, आज हम मूली का स्वादिष्ट तीखा और गुणकारी अचार बनाएँगे। इसको बनाने के लिए दो बड़े चम्मच नमक, एक किलो मूली, दो बड़े चम्मच सिरका, एक बड़ा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, दो नींबू, एक चौथाई कप सरसों का तेल, अजवाइन डेढ़ बड़ा चम्मच, राई दो बड़े चम्मच, हल्दी एक बड़ा चम्मच लिया है। सबसे पहले हम राई लेंगे, इसको ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे। राई को हमने ग्राइंड कर लिया है, ये बड़ा ही अच्छा पाउडर बन गया है। अब हम मूली लेंगे। मूली को पहले अच्छी तरह से साफ करके उसको गर्म पानी में धो लिया और उसको हल्का सा सुखा लिया। कई बार पत्तों में कीड़े होते हैं, इसलिए इसको गर्म पानी में धोना चाहिए। इसको अब हम ऊपर से थोड़ी सी एक डेढ़ इंच का गैप से ऊपर और नीचे से काट लेंगे। इस मूली को हम फेंकेंगे नहीं, सब्जी में डाल देंगे। उसके बाद हम मूली के सभी छिलके उतार देंगे। mooli ka achar बहुत ही गुणकारी होता है। मूली के सभी छिलके हमने उतार दिए हैं। अब हम इसको लंबे बारीक पतले टुकड़ों में काट देंगे। मूली के हमने लंबे और पतले टुकड़े काटने हैं। मूली के जितने पतले टुकड़े काटेंगे, मूली उतनी ही ज़्यादा गुणकारी होती है। मूली में काफ़ी मात्रा में फाइबर और पानी होता है। मूली को ज़्यादा बारीक काटेंगे, जितनी पतली फांक होगी उतनी ज़्यादा गुणकारी होगी। mooli ka achar मूली से ज़्यादा गुणकारी होता है। मूली को हमने लंबे पतले टुकड़ों में काट दिया है। चलिए अब हम इसका अचार बनाते हैं। एक बाउल लेंगे, बाउल में कटी हुई लंबी आकार में मूली डाल देंगे, हल्दी डाल देंगे। mooli ka achar हाजमे को ठीक करता है और अपच को भी दूर करता है। अजवाइन डालेंगे। मूली के अचार में अजवाइन डालना बहुत ज़रूरी होता है, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, नमक डाल देंगे। मूली का तीखा अचार ही अच्छा लगता है। सिरका डाल देंगे। सिरका डालने से इसमें स्वाद बढ़ जाता है और अचार भी नहीं खराब होता है। अब हम इसमें पिसी हुई राई डाल देंगे और सरसों का तेल डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मूली को दोपहर के बाद नहीं खाना चाहिए। mooli ka achar अच्छी तरह से हमने सभी मसाले मिक्स कर दिए हैं। अब हम इसमें नींबू का रस डाल देंगे, इससे इसका स्वाद बढ़ जाता है और इसमें थोड़ा सा खट्टापन आ जाता है। mooli ka achar बनकर तैयार हो गया है। खाने के साथ अचार हो तो खाने का स्वाद और भूख बढ़ जाती है। अब हम एक शीशे की बोतल लेंगे, ये साफ होनी चाहिए और सूखी होनी चाहिए। इसके अंदर हम mooli ka achar डाल देंगे।
इसको हम पाँच से छः दिन धूप में रखेंगे और बीच-बीच में हम इसको हिलाते भी रहेंगे। अब हम इसका ढक्कन बंद कर देंगे, थोड़ा सा हिला देंगे ताकि सभी मसाले इसमें मिक्स हो जाएं। पाँच से छः दिन धूप में रखेंगे और बीच-बीच में इसको हिलाते भी रहेंगे। पाँच से छः के बाद अचार पककर तैयार हो गया है। जितना ये कम हुआ है हम उसको तेल डालकर उतना ही कवर कर देंगे। अचार दो तीन महीने तक हम खा सकते हैं। मज़ा लीजिए, आनंद लीजिए और मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल सके।